हेलो स्टूडेंट्स, तो अब हम करेंगे Question Number-2. तो Question Number-2 क्या कहता है? Construct a right angle triangle whose hypotenuse is 6 centimetre long and one of the legs is 4 centimetre long. यहाँ पे लेग का मतलब है एक साइड। तो एक ट्राइंगल है जिसकी हाइपोटेनियस दे रखी है और जिसकी एक साइड दे रखी है 4 सेंटीमीटर। अब राइट एंगल ट्राइंगल का मतलब ये होता है कि उसमें एक एंगल जो है वो 90 डिग्री का होगा, और हाइपोटेनियस क्या होता है, जो 90 डिग्री एंगल के सामने वाली साइड होती है उसको बोलते हैं हाइपोटेनुअस। तो यहाँ पे इसका हम एक रफ फिगर बना लेते हैं। हम मान लेते हैं कि ये है हमारा एक 90 डिग्री का एंगल, और इसके ये जो सामने की साइड है ना, ये वाली, ये दे रखी है 6 सेंटीमीटर, और इनमें से एक साइड दे रखी है, उसको हम किसी को भी ले सकते हैं, इसको ले सकते हैं 4 सेंटीमीटर। तो ये एक ट्राइंगल बन जाएगा। इस ट्राइंगल को हम कुछ नाम दे देते हैं एक्स वाई जेड। तो सबसे पहले हम बेस बना लेते हैं यहाँ पे एक्स वाई, और ये कितना दे रखा है 4 सेंटीमीटर का। तो यहाँ पे इस पॉइंट पे हम इस पॉइंट को रखेंगे और ये 4 सेंटीमीटर की लाइन बना लेंगे। तो ये हो गई 4 सेंटीमीटर की। अब यहाँ पे हम एक एंगल बनाएंगे 90 डिग्री का। एंगल दो तरीके से हम बना सकते हैं, या तो प्रोटेक्टर की हेल्प से भी बना सकते हैं या फिर कंपास की हेल्प से भी बना सकते हैं। तो हम लोग डायरेक्ट प्रोटेक्टर की हेल्प से बना लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई मेंशन नहीं कर रखा है तो इसलिए हम प्रोटेक्टर से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे ये होगा हमारा 90 डिग्री। तो इस पॉइंट को हम इस लाइन के साथ मिला देंगे इस तरह से, ठीक है। ये हो गई हमारी एंगल 90 डिग्री। अब हम क्या करेंगे, कंपास में इस साइड को फिल करेंगे। तो यहाँ पे हम इस कंपास में इस 6 सेंटीमीटर को फिल कर लेते हैं। यहाँ पे 6 के ऊपर रखेंगे इस निडल को और इसको 0 तक इस तरह से ओपन कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद में इस पॉइंट के ऊपर हम इसकी इस निडल को रखेंगे और एक आर्क लगा देंगे इस तरह से। तो यहाँ पे हमें एक पॉइंट मिल जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इस पॉइंट को इसके साथ मिला देंगे। तो ये मिल गया पॉइंट, और इस पॉइंट को इस पॉइंट के साथ मिला देंगे इस तरह से। तो ये हमारी जो ट्राइंगल बनेगा एक्स वाई जेड, इसमें ये दे रखा है 6 सेंटीमीटर। तो ये हमारा एक राइट एंगल ट्राइंगल बन गया। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।